The time has been changed और इसका best example है ये phone ये एक ऐसे phone का successor है जिसे 20,000 के अंदर कोई भी YouTuber, कोई भी influencer आँख बंद करके recommend कर सकता था अगर आपको एक बहुत कमाल की display चाहिए आपको एक अच्छा, नॉर्मल से अच्छा camera चाहिए अच्छे speaker, इवन भगी software होने के बावजूद भी अगर किसी normal इंसान को एक perfect सा phone चाहिए हो हर चीज एक normal level से उपर चाहिए वैसे इंसान के लिए Redmi Note 10 Pro Max एक बहुत ही कमाल का phone था लेकिन जैसा मैंने कहा time change हो चुका है चलो, 20,000 के अंदर आप वो value नहीं दे पा रहे है इवन 25,000 के अंदर भी मैं इसे देखूँ तब भी ये phone अपने value को justify नहीं कर रहा ये Note 10 Pro Max का successor नहीं बन पाया अगर इसको मैं एक conclude करूँ इस phone को तो मैं ये कहना चाहूँँगा कि ये phone एक best hardware at the best price आ रहा है लेकिन फिर भी मैं इसको almost बहुत सारे लोगों को recommend नहीं करूँगा देखो, इस phone को हाथ में लेते ही आपको एक ऐसी चीज़ पता चलेगी जिसके लिए आपको 40 दिन phone को use नहीं करना हाथ में लेते ही आपको पता चल जाएगा इस phone के अंदर जो सबसे कमाल की चीज़ आपको देखने को मिलेगी वो है इसका कमाल का display देखो, budget displays की problem यह होती है कि उसके अंदर हमें flickering देखने को मिलता है यहाँ पर हमें camera के उपर flickering देखने को मिल रहा है वो हमारा जो camera का fps है जिसको रिकॉर्ड कर रहा है कैसे वो पड़ता है वो मैंने इस video में explain कर रहा है आप देख सकते हो लेकिन generally मैंने यह notice कर रहा है कि यह दिक्कत आपको budget range के phone के अंदर जो आपको emolet screen दी जाती है वहाँ पर जादा तर देखने को मिलता है लेकिन वो case इस phone के अंदर नहीं है मैंने अच्छे से बहुत सारा content इस phone के अंदर enjoy करा है लेकिन मेरी आखो पर कोई भी extra strain नहीं पड़ा सिर में दर्द वगेरा कुछ भी नहीं हुआ और display की quality के मैं बात करूँ तो ये display की जितने भी parameters होते हैं सब पर almost even निकलता है पैनल quality ले लो, brightness ले लो, color accuracy ले लो आप ये समझ लो जैसे Samsung के अंदर आपको सूचना नहीं पड़ता Samsung के बाद दूसरी कोई company आपको इस तरह की displays दे रही है तो वो of course Xiaomi है best in class under 25,000 के इससे अच्छी display आपको नहीं मिलेगी लेकिन even एक update आने के बाद भी YouTube के अंदर अभी भी हम 4K में videos नहीं playback कर सकते अब mana की Full HD Plus display के अंदर आपको जो output मिलेगा वो Full HD Plus ही मिलेगा चाहे आप इसमें 4K enable कर लो, 8K कर लो, 10K कर लो, कुछ भी कर लो रहेगा आपका output Full HD Plus ही लेकिन फिर भी हमें option तो at least मिलना चीएता वो आपको अभी तक देखने को नहीं मिलता इसके बाद दूसरी इसकी सबसे कमाल की चीज मुझे लगी वो है इसकी build quality मैंने अभी ठीक ठाक phone अपने हाथों में use करके देख लिया है इस price range के अंदर इसके आसपास इससे महेंगे phone भी मैंने use कर रखे हैं build quality के अगर मैं बात करूँ तो काफी काफी तगडी build quality है अब कई मामले में ये uncomfortable जरूर हो जाता है अगर मैं long term usage की बात करूँ जैसे मैं बहुत देर तक ऐसे करके वीडियो देख रहा हूँ तो इसके जो कोने है ना हाला कि ये थोड़े से rounded भी है लेकिन फिर भी ये कही न कहीं हमें थोड़ी बहुत दिक्कत देते हैं और ये चीज मैं long time की बात करूँ अगर हम जादा देर तक करें सेम यही चीज मेरे iPhones के साथ भी होती है अगर मैं इसको जादा देर तक ऐसे करके यूज करूँ ना तो हाला कि ये छोटा device है इस वज़े से इसमें इतनी दिक्कत नहीं होती लेकिन अगर ये pro max वाला phone होता तो मुझे सेम दिक्कत होती जो मुझे यहाँ पर face करने को मिलती है तीसरी best चीज इस phone के अंदर है headphone jack और ये एक high-res audio jack है आपको सबसे कमाल का audio output देखने को मिलेगा speakers इसके काफी ठीक है battery भी मैं कहूँ तो हाँ ठीक चल जाती है ये है अगर आप heavy use भी करोगे तो आपको दिन में एक ही बार charge करना पड़ेगा हर शाम को charge में लगाओ अगर 80-90% के आसपास भी सुबह आपको उठाते हो phone को दिन भर heavy use करते हो आपका दिन भर phone चल जाएगा कोई दिक्कत की बात नहीं है 8-9 बजे 10 बजे के आसपास आपको दुबारा phone charge करना पड़ेगा बाकि charging time में अगर आप interested हो 67W का fast charger आपको इसके अंदर देंगो मिलता है लेकिन ये full charge होने में एक घंटे के आसपास लगा ही देता है अगर मैं average time की बात करूँ आप लगा लो 50 minute के आसपास कभी-कभी एक घंटे से उपर हो जाता है अगर गर्मी कमरे के अंदर बहुत जादा है अगर जैसे मैंने अभी AC चला रखा है temperature बहुत सही है 40 minute, 45 minute के आसपास भी charge हो जाता है तो ये थे वो कुछ points जो इस phone को कुछ-कुछ लोगों के लिए recommend करवा सकते हैं लेकिन इसके अलावा जो भी इस phone के अंदर है कुछ खास नहीं है बात करें अगर इसके performance की इसमें आपको Snapdragon 695 देखने को मिलता है ये एक नया processor है तो यहाँ पर शायद इसको optimize करने में थोड़ी problem आ सकती है हाँ, और वो problem हमें यहाँ पर देखने को मिलती है लेकिन यहाँ पर गलती शायद Xiaomi की तरफ से हो रही है इस price segment में सबसे best phone का successor बनाने के बाद आप इसको बिना अच्छे से optimize करें बेज देते हो मेरे इस phone में 21 April को एक update देखने को मिला जहाँ पर कुछ bugs को fix किया गया है हाला कि मुझे कुछ इतना खासा change देखने को अभी तक नहीं मिला है bugs अभी भी काफी है हाँ stutter वगेरा जो jitter वगेरा है वो थोड़े से कम हुए है लेकिन यहाँ पर 40-45 दिन बाद आपको एक update देना वहाँ पर भी कुछ खास fix नहीं करना वही पर दूसरी company 695 के साथ जो phones दे रही है वो काफी अच्छे से optimize करके दे रही है अब मैंने performance की दिक्कत तो बता है लेकिन दिक्कत है क्या पहला अगर हम gaming की बात करें gaming के दौरान सबसे बड़ी दिक्कत आती है heating की heating की इसमें दिक्कत बिल्कुल भी नहीं है heat को यह बहुत तगड़े तरीके से manage करता है मतलब यह phone किसी भी condition में मैंने use करा 42, 42, 2.5 या 43 भी लगा लो उसके उपर यह आज तक गया ही नहीं even धूब के अंदर, फुल धूब के अंदर camera में video record करा मैंने उसके बावजूद यह 43 degree से उपर गया ही नहीं तो heat को बहुत तगड़े से manage करता है दिक्कत यह है कि कुछ जादा ही शायद अच्छे तरीके से manage करता है कि यह अपने performance में बहुत जादा drop कर देता है अगर हम इसमें game खेलेंगे starting में तो जैसा game चलता है चलता रहेगा जब आप 30 minute 40 minute, 50 minute game खेल लोगे उसके बाद stuttering थोड़ी सी बढ़ जाएगी इसके बाद daily use में भी काफी आपको इधर-धर lag देखने को मिलेगा आप unlock करोगे, बहुत देर में unlock होगा या अगर unlock का जो animation है ये वाले animation में कई बार आपको जीटर देखने को मिलेगा, आप जब scroll कर रहे हो तो 120Hz पे scroll नहीं होगा frame drops होंगे बहुत सारे यहाँ पर अगर मैं कोई heavy task कर रहा हूँ जैसे बहुत देर से कोई video अगरा देख रहा हूँ या फिर game खेल रहा हूँ, कुछ भी heavy काम कर रहा हूँ उस time पर अगर किसी की call आ जाती है तो 2 second, 2 second, 3 second के लिए screen black out हो जाएगी, उसके बाद दिखेगा कि बहुत की call आ रही है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं text select कर रहा हूँ और यह update होने के बाद की दिक्कत है इस range को, मतलब यहाँ तक के text को select करना चाता हूँ, कैसे करूँ, यह वाला अगर मैं यहाँ पर last वाले text में कर रहा हूँ तब वो चीज़ आ रही है, लेकिन in general अगर मैं करूँ कहीं बीच में वो चीज़ यहाँ पर नहीं देखने को मिल रही इसके बाद haptics वगरा इसके अच्छे वाले हैं वैसे यह बताओ, कि हम तो कुछ दिनों के लिए एक महीना, डेर महीना यूज करते हैं फोन को, हम अपने haptics को on करके रखते हैं, लेकिन in general आप मुझे बताओ, कि आप अपने personal phone के अंदर haptics को use करते भी हो के नहीं, हम कहते तो हैं इसका haptics काफी जादा अच्छा है, काफी अच्छा experience आपको दे रहा है, लेकिन अगर मैं personally बताओ ना, मैं अपने इस phone के अंदर जो मिला DD driver है, इसके अंदर मैं अपने haptics को on नहीं रखता, क्यों क्योंकि मुझे battery से जादा प्यार है मेरी battery अगर मैं haptics on रखूंगा, बैटरी जल्दी जल्दी डाउन होगी, मुझे बार-बार चार्ज करना पड़ेगा battery health मेरी जादा जल्दी चली जाएगी तो आप नीचे comment करके बताओ, haptics कौन रखते हो या फिर नहीं, अब यहाँ पर यह नहीं कहरा कि performance इसकी बिल्कुल ही खराब है कि आप using नहीं कर पाओगे phone को मैं यह कहरा हूँ कि जिस price के अंदर यह phone आ रहा है, उस price के अंदर दूसरे phone के अंदर आप काफी अच्छा experience ले सकते हो, इसके बाद बात करते हैं इनके cameras की, यहाँ पर hardware फिर से जैसा कि मैंने आपको बताया आपको best दिया गया है लेकिन output best नहीं है यह कहीं से भी आपको 108MP तो नहीं दिखरा अब यहाँ पर देखो, दिन में तो आपको बहुत सही photos मिल जाएंगी, दिन में तो आपको 10,000 का phone भी अच्छी कासी photos निकाल के देदेगा बात है सारी low light qualities या फिर अलग-अलग light conditions में या even जो इसकी consistency है phones की जो cameras की consistency है यहाँ पर आप देख सकते हो कि यह consistent तो बिलकुल भी नहीं है यह photo बिलकुल sharp, बिलकुल focused है subject हमारा बहुत शाब देखने को मिल रहा है थोड़ी low light के अंदर ली गई है लेकिन काफी सही photos है वही पर ये photos देखो light same, मैं बिलकुल वही पर खड़ा था सब कुछ same है लेकिन focus यहाँ पर हड़ गया है इन photos के अंदर आप देख सकते हो कैसे color shift हो गया वही पर जब HDR on कर दिया मैंने तब जाकर थोड़ी usable photo आई है in general मैंसे फितना ही कहना चाहूंगा कि इस price point को ये camera justify नहीं करता इसी के साथ मैंने आपको बताया कि इस phone के thermals को काफी अच्छे से manage करा गया है लेकिन इतने अच्छे से भी manage करना देखो 43 से उपर चले जाओ न किसने मना करा है दिक्कत यहाँ पर ये है कि आउटडोर के अंदर आप shoot करने गए धूप अच्छी खासी हो रही है, गर्मी हो रही है 2-3 मिनेट के अंदर ये brightness को down कर देता है आपको subject दिखे गए ही नहीं, आप ये देखी नहीं पाऊगे को photo खिच कैसी रही है तो ये एक problem है, भाई इतना भी जादा heat को मत control करो न तो यहाँ पर अगर हम इस phone को अपने तरीके से conclude करें तो ये हैं हमारे 4 users और ये हैं उनके use case यहाँ पर आप display best quality है 25,000 के अंदर, चारो के अंदर टिक लगा दो बैटरी मेरे हिसाब से ठीक है, 5000 mm जैसी नहीं है, जैसी आप expect करोगे उतना तो नहीं मिलेगा लेखिन फिर भी, हाँ आप 4 users के लिए sufficient है खेल यहाँ पर user interface, display और camera के ओपर चलेगा देखो, parents के लिए user interface ठीक है, क्योंकि वो लोग इतनी तेजी-तेजी से काम नहीं करते वो एक app को खोलेंगे, उनके पस तसल्ली है, बहुत patience रहता है performance, obviously पाप अममी लोगों को इतना फरक नहीं पड़ता, तो उनके लिए sufficient है cameras की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, तो हम लोग अपने हिसाब से focus को shift कर सकते हैं, अपने हिसाब से exposure को कम जादा कर सकते हैं हम काफी अच्छे से control कर सकते हैं, जो camera में अलग-अलग feature से उनका फायदा उठा सकते हैं घरवालों का क्या है, camera खोलना है और photo click करनी है, लेकिन lack of consistency की वजए से मैं यहाँ पर recommend नहीं करूँगा parents के लिए camera इस phone का इसके बाद students की अगर हम बात करें, तो user interface जैसे कि हमने बताया कि हम लोग फटफट करने वाले लोग हैं, तो मैं recommend नहीं करूँगा students के लिए यह वाला user interface, इतने सारे bugs के साथ मैं recommend नहीं करूँगा, performance obviously नहीं है इस phone की, अब यहाँ पर 695 को दोश मत देना, दोश है यहाँ पर Xiaomi के optimization का, और उसके बाद camera की अगर मैं बात करूँ, तो देखो काम चलाया जा सकता है, students काम चला सकते हैं, मैंने बताया कि हम तो आती है, जब कोई बड़ा moment हो, ऐसा moment जो तुरंत हो जाता हो, वहाँ पर अगर इस camera ने धोका दिया ना, तो दिक्कत वाली बात है, बाकि normal user की मैं बात करूँ, तो user interface उनके लिए भी मैं recommend नहीं करूँगा, performance उनके लिए भी इतनी अच्छी नहीं है, price के हिसाब से, बा बाकि एक ultra user की मैं बात करूँ, तो user interface और performance, obviously दोनों ही उनके मतलब की चीज नहीं है, camera वो लोग use करते ही नहीं होंगे, इस वज़ए से camera तो उनके लिए चली जाएगा, तो 90% लोगों के लिए ये phone cancel है, recommend किसके लिए करता हूँ, जिसे media consume करना है, जिसे display सबसे ज़्यादा इसके लिए important है, सिर्फ वही इस phone को ले सकते हैं, 3.5 mm jack के साथ, इसकी खुबसूरट display आपका दिन बहुत तगड़े से काट देगी, बाकि सभी users के लिए इस price range के अंदर बहुत अलग-अलग options है, वो इससे काफी अच्छे हैं, तो मुझे उमीद है ये video आपको पसंद होगा, 40 दिन के बाद जो एक update आया, वहाँ पर भी कुछ भी ऐसा मुझे फरक नहीं देखने को मिला, बाकि अगर कुछ मिलता है, तो आप मुझे ट्विटर पर follow कर सकते हो, वहाँ पर मैं आपको बताता रहूँगा कि कुछ क्या update आया, या फिर क्या नया आया, जो भी update मे bucks fixes थे, वह हुए या फिर नहीं हुए, अगर आपको वीडियो पसंदे, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नव चैनल को सब्स्राइब कर देना, क्योंकि हम ऐसे ही ग्यान बाटते रहते हैं, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक, जै हिंद, बंदे मात आपसे हुएते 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 हैं, तो कर दो ममझा खायं रहा हुएते हैं, बंदे